तो आज हम इस वीडियो में आपको पूरी और सही जानकारी दे रहे हैं dextromethorphan hydrobromide chlorpheniramine maleate salt के बारे में। इस साल्ट कंपोजिशन के बारे में आज आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है कि इस साल्ट का यूज़ कौन-कौन से syrup में किया जाता है और इस साल्ट के द्वारा जो syrup बनाए जाते हैं वो कौन-कौन सी समस्या होने पर यूज़ किए जा सकते हैं और कौन-कौन सी समस्याओं में यूज़ करने के बाद में क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं, पिलाने के बाद, यूज़ करने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, कौन-कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए और किस तरीके से इस साल्ट के द्वारा बने syrup का डोज लेना चाहिए, बच्चों को देना चाहिए या बड़े लोग भी किस तरीके से डोज ले सकते हैं। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं इस साल्ट कॉम्पोजिशन के बारे में पूरी और सही जानकारी। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस साल्ट कंपोजिशन का जिस syrup में यूज़ हो रहा हो उस syrup को अगर कोई ऐसी महिला सेवन करने जा रही हैं या बच्चों को पिलाने जा रही हैं जो स्तनपान कराती हैं या बच्चों को पिलाने जा रही हैं, तो वो डॉक्टर की सलाह के बिना कभी भी इस syrup का इस्तेमाल ना करें। आइए अब जान लेते हैं कि ये दोनों साल्ट हमारे शरीर में किस तरीके से वर्क करते हैं। तो सबसे पहला जो साल्ट है dextromethorphan hydrobromide, ये ब्रेन में जो मैन कफ की एक्टिविटी का सेंटर होता है उसके ऊपर dextromethorphan hydrobromide का सीधा अफेक्ट होता है, सीधा अफेक्ट होता है और ये कफ के सिम्टम को रिड्यूस कर देता है, कफ को बनने नहीं देता है। बात कर लेते हैं दूसरे साल्ट के बारे में जिसका नाम है क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट। तो इसका काम ये होता है कि जिन केमिकल कीटाणु और बैक्टीरिया के द्वारा हमारे शरीर में जो खांसी उत्पन्न होने लगती है, खांसी बनने लगती है, तो उन केमिकल कीटाणु और बैक्टीरिया को क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट बनने से रोक देता है, उन कीटाणुओं को, उन जीवाणुओं को और उन केमिकल्स को बनने ही नहीं देता है। अब बात कर लेते हैं कि किन समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है। तो बच्चे को या किसी भी व्यक्ति को या किसी भी पेशेंट को अगर कफ वाली खांसी हो जाती है या धसके के साथ आने वाली खांसी हो जाती है या नाक बहने लगती है या उसके साथ में चिड़चिड़ापन होने लगता है या सूखी खांसी हो जाती है, किसी भी प्रकार की खांसी हो जाती है, तो उस ऐसी समस्या होने पर dextromethorphan hydrobromide and chlorpheniramine maleate composition से बने syrup का इस्तेमाल किया जाता है। बात कर लेते हैं अब साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इस साल्ट से बने syrup को पिलाने के बाद या सेवन के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, उसके बाद हम डोजेस के बारे में बात करेंगे। तो बात करें साइड इफ़ेक्ट की तो नोजिया की शिकायत होती है या पेट खराब हो जाता है या शरीर में लाल चकत्ते हो जाते हैं या सर में दर्द होने लगता है या बहुत ज़्यादा नींद आने लगती है, ऐसी कोई भी समस्या देखने को मिलती है syrup को तुरंत बंद कर दें, इस साल्ट से बने syrup को तुरंत बंद कर दें और समझ जाएं कि आपको सूट नहीं कर रहा है और अपने डॉक्टर से सलाह लें। बात कर लेते हैं डोज़ के बारे में। तो डोज़ आपको वैसे ही लेने हैं जैसे आपके डॉक्टर बताएं, कभी भी अपने मन से इसके डोज़ नहीं लेने। तो हमारे द्वारा dextromethorphan hydrobromide chlorpheniramine maleate के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you so much.